नमस्कार दोस्तों, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं Coffee With Sumeet Jain. दोस्तों, जब भी हम जियो पॉलिटिक्स की, जियो स्ट्रेटजीज की और जियो इकोनॉमिक्स की बात करते हैं तो <clears throat> हमने देखा है कि राहुल गांधी हमेशा बोलता है कि मोदी जी रिलायंस जियो को प्रमोट कर रहे हैं, क्योंकि हर जगह पे geo economics, geo politics, geo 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 आता है। और जब हम ऐसी बातें सुनते हैं राहुल गांधी की तो हमें हंसी आती है। बट मुझे ऐसा लगता है कि राहुल गांधी मोदी जी से मच मच बेटर है और उसके पास एक फॉर्मूला भी है कि कैसे वो आलू से सोना बना सकता है। अब उसने बोला क्यों ये? क्योंकि एक रात आलू खाया था राहुल गांधी ने और जब सुबह उठा पेट साफ करने के लिए गया तो सब कुछ पीला पीला दिखा, तो उसको लगा ये तो सोना बन गया। तो इसीलिए उसने आके भागा वहां से और सीधा प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसने, या कोई को-, वो था, कोई सेमिनार था, उसके अंदर लोगों को बता दिया कि मैं इधर से आलू खाऊंगा, नीचे से सोना निकलेगा। अब आपने उसको गलत ले लिया। इसलिए मैं आपको विश्वास दिलाता हूं, आज की वीडियो जब आप देखेंगे आपको पता लगेगा कि भाई मोदी जी बेस्ट प्रधानमंत्री नहीं हैं। इसलिए मैं बड़े दिल से हाथ रख के बोल सकता हूं कि भाई मोदी जी को जो इलेक्शंस हैं 2024 के, वो मैं रिक्वेस्ट कर, दोबारा रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, पहले रिक्वेस्ट की दोबारा कर रहा हूँ कि आपको 2024 के इलेक्शंस नहीं लड़ने चाहिए। और मोदी जी आप एक फेल्ड लीडर हो राहुल गांधी के सामने। और मैं बिल्कुल एक्सप्लेन करूंगा कि मैं क्यों बोल रहा हूं, और वीडियो के एंड में आप खुद जो है यही बोलेंगे कि Modi ji you are a failed प्रधानमंत्री, कांग्रेस ही बेटर है, एज अ Hindu बोल रहा हूं मैं। और बहुत लोग पूछते हैं मुझे कि मोदी जी की स्ट्रेंथ क्या है, और मैं पूरे कॉन्फिडेंस के साथ ये भी बोल सकता हूं कि मोदी जी की कोई स्ट्रेंथ है ही नहीं। और चलिए इस वीडियो को कवर करते हैं तीन कैटेगरीज में, जियो पॉलिटिक्स, जियो इकोनॉमिक्स और स्ट्रेटजी। पहले लेते हैं जियो इकोनॉमिक्स, क्योंकि हमारे सबके हाथ में कितना पैसा है, हिंदुओं को तो सब पैसा चाहिए, उसके हिसाब से हम बात करते हैं जियो इकोनॉमिक्स की। मोदी जी ने किया क्या हमारे लिए? कुछ भी तो किया नहीं भाई। अगर उन्होंने थोड़े से इकोनॉमिक रिफॉर्म्स कर भी दिए, मोदी जी का सपना था कि मैं सारा जो इकोनॉमिक में ये प्रॉब्लम है जीएसटी लेके आ गए, उसके बाद जो बैंक्रप्सी का जो कोड है, जिसको इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी बैक बैंक्रप्सी कोड बोलते हैं, उसे इम्प्लीमेंट कर दिया। उसके बाद क्या हुआ कि सारे दुनिया से इन्वेस्टमेंट्स जो है भारत में आनी शुरू हो गई, बिलियंस ऑफ डॉलर आ गए यहाँ पर। उससे ग्रोथ भी आई कंट्री के अंदर। हम एक डेढ़ ट्रिलियन पे धक्के खा रहे थे, हम चार ट्रिलियन पे पहुंच गए और भारत को एक ग्लोबल इकोनॉमिक पावर हाउस आपने बोलना शुरू कर दिया। भाई हम जो Hindu है, हम बड़े खुश थे जब एक्साइज लग रही थी, सेल टैक्स लगा हुआ था, चुंगी लगती थी और कहीं भी एंट्री के एंट्री करनी होती थी एक स्टेट से दूसरे स्टेट में, ऐसे लगता था कि हम इंटरनेशनल बॉर्डर को क्रॉस कर रहे हैं। हमें भी बड़ा फक्र होता था, क्योंकि गर्व नहीं हो सकता चीज़ों का, फक्र ही होता है। हमने बड़ा फक्र करते थे कि भाई हम एक कंट्री से, जैसे पंजाब कंट्री से हम हरियाणा कंट्री में जा रहे हैं, वहाँ पर एंट्री फॉर्म लगता था और हर फॉर्म को जब ट्रक निकलता था वहाँ पे रिश्वत देनी पड़ती थी। हम बड़े खुश थे और हर जगह पे ये ये सारा सिस्टम बना हुआ था। और लेकिन आपने मोदी जी आकर क्या किया, हमारी इतनी कॉम्प्लेक्स लाइफ थी उसको सिंपल कर दिया एक जीएसटी लगाकर। हमें सिंपल चीज़ें नहीं चाहिए, हमें इजी वे नहीं चाहिए, वी लव कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर्स। और सेकेंडली आपने ये आईबीसी जो ये बैंकिंग वाला आपने स्यापा डाल दिया हमारे ऊपर, उससे क्या होगा, अब हमारे पास चांस ही नहीं है कि हम बैंक को लूट सकें। जो पुराना सिस्टम था उसके अंदर बड़े आसानी से हम बैंक से लोन लेते थे, बैंक को पैसे वापस नहीं करते थे, बैंक धक्के खाता था। आज हम धक्के खा रहे हैं और बैंक आराम से बैठा हुआ है, हमारी प्रॉपर्टी बेच के अपने पैसे पूरे कर लेता है। तो कांग्रेस बेटर थी कि आप थे? और हम भी जो है बैंक के कारण हम भी आलू से सोना बना रहे थे, जैसे कि कांग्रेस ही ने बताया हमें। और देश गया भाड़ में, कौन परवाह करता है। ऊपर से आप एक और स्यापा ले आए मेक इन इंडिया का। और बताइए, आपका तो ये फ्लैगशिप प्रोग्राम था, सारे भारत को आपने भारत के झंडे के नीचे खड़ा कर दिया कि मेक इन इंडिया कीजिए। आपने बोला कि हिंदुस्तान को हम मैन्युफैक्चरिंग हब बनाएंगे, हम भारत फॉरेन से फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स को लेके आएंगे और इंडिया के एक्सपोर्ट्स को बढ़ाएंगे। भाई आपने तो हमारे लिए प्रॉब्लम खड़ी कर दी। हम तो बड़े आसानी से चाइना से इंपोर्ट करते थे, एक रुपये का सामान लिया, एक रुपये दस का बेच दिया, दस पैसे अपनी जेब में डाल लिए। अब हमें मेहनत करनी पड़ती है, सुबह से शाम तक फैक्ट्रियां लगानी पड़ती हैं, लेबर रखनी पड़ती है, इतने और चीज़ों को हैंडल करना पड़ता है, उसके बाद हम दस पैसे बनाते हैं। कहाँ? चाइना से इंपोर्ट किया, काम खत्म हो गया। तो आपका मेड इन इंडिया ये आपके लिए तो सूट करता होगा, हिंदू को सूट नहीं करता। हिंदू को चाहिए पकी पकाई, हमें पकानी नहीं आती, ना हम इसमें इंटरेस्टेड हैं। इसलिए मोदी जी आप हिंदुओं के फेवर के आदमी नहीं हो, इसलिए मैं बोलता हूं आपकी ये क्वालिटी दुनिया को अच्छी लगती होगी, हमें नहीं अच्छी लगती। तो प्लीज इसलिए आप 2024 के इलेक्शन मत लड़िए। ऊपर से आपने एक और काम कर दिया, डिजिटल इंडिया। अब आपने हर चीज तो डिजिटल कर दी, तो लोग बोल रहे हैं revolutionary, India economy is rising, expanding, digital services, e commerce बढ़ रहा है यहाँ पर। और भाई हम हिंदुओं को हाथ में जब कैश आता है ना, उसकी स्मेल आती है, वो जो अच्छी लगती है, वो आप समझ ही नहीं सकते। आप बोलते हो कि आप जमीन से जुड़े हुए हो, क्योंकि आप चाय वाले थे, आपको सिक्के मिलते थे, सिक्के तो आपको अच्छे लगते हैं, हमें लगते हैं अच्छे नोट, और नोट जो हमारे पास थे वो आपने डिमोनेटाइज कर दिए। अब उसके बाद हिंदू आपको वोट दे कैसे दे, क्योंकि आपने जो हमारी मेन चीज थी कैश, वो ही खत्म कर दिया। इसलिए ये डिजिटल वाला हमें तो सूट नहीं करता, हमें पप्पू ही चाहिए।
और इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट पे आपने पूरा फोकस लगा दिया। कैश हमारी जेब से निकाल लिया और जो कैश हमारा बैंक में गया उसको आपने इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में लगा दिया। भारत माला प्रोजेक्ट, और बताइए ये डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर बना दिया आपने, कनेक्टिविटी पूरी कर दी। और भाई ये सारा कुछ करने से ठीक है आपका ग्लोबल ट्रेड बढ़ गया, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ भारत में बढ़ गई, और गरीब को क्या फ़ायदा हुआ? और सड़क जो है वो तो यूज़ करता है कार वाला, ट्रक वाला, बस वाला, और गरीब वो कहाँ जाएगा? वो तो साइकिल पे है, उसको तो इंफ्रास्ट्रक्चर की जरूरत नहीं है। वो खड्डे वाली जो सड़कें थी हमारी वो बेटर थी, क्योंकि उसमें क्या था कि जो नीचे ऐसे जाते थे उसको लगता था जैसे प्लेन ऊपर नीचे जाता है, वैसे ही साइकिल हमारा सड़कों पे चलता था खड्डों में से निकल निकल के। हमें अच्छा लगता था उसमें से, कभी पीछे बीवी बैठी होती थी गिर जाती थी, बच्चा नीचे गिर गया, तो कुछ एंटरटेनमेंट लगा रहता था हमारी लाइफ में खड्डे वाली सड़कों में जाकर। अब आपने स्मूथ सड़कें बना दी हैं, गरीब का तो आपने एंटरटेनमेंट ही खत्म कर दिया। इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि आप जो है वो गरीबों के हक की बात नहीं करते, आपने तो उनकी लाइफ जो है झरनों में डाल दी है। भी कोई एंटरटेनमेंट नहीं, कोई कुछ नहीं, आराम से बंदा जाता है अपना काम करके वापस आ जाता है। और वो पुराने दिन हम जब याद करते हैं, खड्डों में से निकल के जाते थे और बारिश में जो होता था हमें पता लगता नहीं था कि खड्डा किधर है और उसमें पानी भरा हुआ है, और हम खड्डे में गिर जाते थे और लोग हंसते थे। देखिए हमें टीवी की भी ज़रूरत नहीं थी कांग्रेस के टाइम पर। आपके टाइम पर आके क्या हुआ, हमारा तो सारा जो है जी जो मस्ती थी हमारी लाइफ में और थी, ख़त्म हो गई है। और जो ये खड्डों में से निकल के जाते थे हम लोग, कभी नीचे गए कभी ऊपर गए, ऐसे लगता था जैसे पहाड़ों में जा रहे हैं, है ना, कभी प्लेन में जा रहे हैं। साइकिल में भी ऐसी फीलिंग आती थी कि प्लेन में उड़ रहे हैं। तो इसलिए हम आपको दोबारा बोलते हैं, आप 24 में प्लीज़ मत आइए, हमें पप्पू ही चाहिए। और उसके बाद गरीब का तो आपने क्या करना था, एंटरटेनमेंट ख़त्म कर दिया। फिर बोल दिया आपने कि भी मैं जो एग्रीकल्चर है इसके अंदर रिफॉर्म्स लेके आऊँगा। आपने प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि निकाल दी और उसके अंदर जो इन्वेस्टमेंट थी वो आप लेके आ गए, इरिगेशन के प्रोजेक्ट लेके आ गए, आपने फूड प्रोडक्शन को बूस्ट करने की बातें करी। भाई जब हम किसान हम खुश हैं कि भाई हमारे पास पैसे नहीं होते, हम खुदकुशी करते हैं, हम उसमें इंटरेस्टेड हैं, तो आपको क्या ज़रूरत पड़ी है हमारे मामले में? ये हमारा पर्सनल मैटर है कि हम खुदकुशी करें या ना करें। आप कौन होते हैं कि हमारी यहाँ पर फूड की प्रोडक्शन बढ़े, हमारे यहाँ पे इनकम बढ़े? हमें नहीं चाहिए, हम गरीबी में ही खुश हैं जैसे हमें कांग्रेस ने 75 साल से रखा हुआ था। इसलिए मेहरबानी करें, आप पप्पू ही दे दीजिए, हम जो मर्जी करें अपनी लाइफ के साथ, आपको बीच में दखल देने की ज़रूरत नहीं है। बिजली ये खेती बाड़ी की तो दूर की बात है, आपने साथ में हमें ये भी बोल दिया कि भाई सोलर लगा लो।
सोलर में पंप लगाओ, पानी निकालो। भी हमारी जो बैल है जिसको हम घुमा घुमा के पागल कर देते थे सुबह से लेकर शाम तक नीचे से पानी निकालने के लिए, वो क्या चारा खा खा के वो तो भैंसी हो गई है, उससे हम क्या काम लेंगे? भी वो सिर्फ खाती है और गोबर डालती है। कहाँ वो सुबह से लेकर शाम तक थी, वो भी फिट थी, मैं भी फिट था। अभी आपने सोलर लगा दिया, घर घर में भी सोलर लगा रहे हो और हमारे घरों में बिजली आ गई है। अब होता क्या है, सारा टाइम बच्चे बैठे टीवी देखते रहते हैं, वो पढ़ाई में उनका ध्यान नहीं लगता। मुझे था चलो ये कोई पढ़ लिख जाएंगे, हमारी लाइफ भी थोड़ी बेटर हो जाएगी। और आपके इस फॉर्मूले के कारण हमारी तो गाय है उसकी लाइफ भी खराब हो गई, बच्चों की भी खराब हो रही है। इसलिए पप्पू ही ठीक है, हम अंधकार में ही खुश हैं सर, हमें और कुछ नहीं चाहिए। साथ में आपने एक्सपोर्ट की इंडस्ट्री लगा दी, उससे भी आप कह रहे हो कि कंट्री जो है वो उसकी इकोनॉमिक ग्रोथ आ रही है। और भाई ज़मीन तो किसान की गई जहां पे उसने इंडस्ट्री लगाई, किसान को क्या फायदा हुआ? आप मुझे ये बताइए, किसान की तो लाइफ खराब हो गई। आपने अपना ये इकोसिस्टम जो बनाने की कोशिश करी है स्टार्टअप की, भाई आपका फोकस हमेशा इंडस्ट्री के ऊपर है, सबकी लाइफ को ठीक करने के ऊपर है, इंडिया की रेपुटेशन जो है वो उसको इंक्रीज करने पे लगे हुए हो आप। इनोवेशन यहाँ पे करनी है, आपने बोला एंटरप्रेन्योरशिप, मुझे तो पता नहीं किसान होने के कारण एंटरप्रेन्योरशिप क्या होती है। और आप पूरे दुनिया से जो ग्लोबल इन्वेस्टर्स हैं और उसको यहाँ पर अट्रैक्ट करते जा रहे हो, लेकिन गरीब जो किसान मेरे जैसा, उसका क्या? उसकी तो ज़मीन गई। और इसलिए हमें डकैत जैसे जो लोग थे जिन्होंने फार्म लॉस के अगेंस्ट खड़े होकर हमारी बात करी, कांग्रेसियों ने हमारी बात करी, हम उनके साथ हैं, आपके साथ नहीं हैं। और ऊपर से आप जब बैठ के ट्रेड की नेगोशिएशन करी जा रही दुनिया भर के साथ, भाई स्किल डेवलपमेंट आपने कर दी, ट्रेड के एग्रीमेंट आप कर लिए, एफटीए आपने कर लिए, मेजर जो इकोनॉमीज हैं यूएसए, यूरोप, कोई देख लीजिए, सबके साथ आपने एग्रीमेंट कर लिया ताकि इंडिया को ग्लोबल मार्केट में जगह मिले। अब बताइए गरीब कहाँ जाएगा इस सारे चक्कर में? आपने ये सारा काम करे अमीरों के लिए, अपनी उनकी जेबें भरने के लिए, और गरीब, गरीब तो गरीब ही रहा, ऊपर से एंटरटेनमेंट खत्म, ऊपर से बच्चे भी खराब। दैट मीन्स हमारा आज तो खराब था ही था, बच्चों की लाइफ भी आपने खराब कर दी। हमें अंधकार में रहने दीजिए, हमें ये डेवलपमेंट नहीं चाहिए मोदी जी, आप चौबीस में मत आना, हमें पप्पू ही चाहिए। ऊपर से दूसरा पॉइंट जो था लोगों का, जियो पॉलिटिक्स का, भाई आप स्ट्रांग लीडर होंगे और आपने प्रूव भी कर दिया सबको कि कैरिस्मेटिक लीडर हो तो आपकी तरह हो। ग्लोबल स्टेज के ऊपर आपका बड़ा नाम है, बड़ा इन्फ्लुएंस आपका जियो पॉलिटिक्स के ऊपर, लेकिन इस देश में आपकी पकड़ कितनी है? अभी भी 30-40% हिंदू आपको वोट नहीं देता। मोमिन जो हैं वो सारे कांग्रेस को ही वोट देते हैं, दैट मीन्स उनके साथ मोमिन भी है और हिंदू भी है। आप तो पूरे देश के लीडर ही नहीं हो, आपको तो सिर्फ 30-40% जो हिंदू है वो वोट देता है, बाकी 20-25% वोट देने जाता ही नहीं, और जो बाकी के 30 रहते हैं वो जाते हैं कांग्रेस के पास। तो आप तो पूरे देश के प्रधानमंत्री हो ही नहीं, देश दुनिया में आपका नाम होगा, भारत में तो नाम ही नहीं है आपका।
जो पप्पू का नाम है, भाई बच्चे बच्चे को मालूम है पप्पू कौन है। आपके बारे में कौन बात करता है? कुछ भी नहीं है। इसलिए आपको इलेक्शन नहीं लड़ने चाहिए 24 में, क्योंकि आपकी जो क्वालिटीज़ जो लोग बड़े बड़ा चढ़ा कर बताते हैं वो तो है ही नहीं कोई भी। क्या है अगर आपकी 79% वर्ल्ड रेटिंग है और भारत में रेटिंग कितनी है? 30-40%। जब हिंदू ही आपके साथ नहीं है तो फिर रेटिंग काहे की? इसलिए 24 को बाय बाय कीजिए आप। ऊपर से कई लोग बोल देते हैं कि जी आपकी जो डिप्लोमेसी है वो बड़ी ज़बरदस्त है, एक्सेप्शनल है, जिसके अंदर आपने मैनेज किया हुआ है इंडिया के relationship with neighbouring countries, major जो पावर प्लेयर्स हैं उनके साथ, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के साथ। और भाई पाकिस्तान भी तो नेबरर है, उसके साथ तो आपके 36 का आंकड़ा है, चाइना के साथ आंकड़ा है, बांग्लादेश के साथ आंकड़ा है, श्रीलंका से बनती नहीं है। और क्या नेबरर जिसके साथ आपकी अच्छी बनती है, और पार्लियामेंट में आपका नेबरर है राहुल गांधी, उसके साथ तो बना के नहीं रखते हो। सोनिया गांधी को आप पोल डांसर बोल देते हो, बाकी आप नहीं बोलते, कोई और बोल देता है। तो आपके जो नेबर ना तो आपके घर के पास, ना आपके पार्लियामेंट में, ना कंट्री के साथ, तो कौन से नेबर हो गया भाई? इसलिए आप हो फेल। और आप बोलते हो मैं तो बैलेंसिंग एक्ट करता हूँ, और कौन सी बैलेंसिंग एक्ट? आप कोई वो हो पोल डांसर हो जो बैलेंसिंग एक्ट करते हो? भाई आपने ठीक है यूनाइटेड नेशंस के साथ, यूनाइटेड स्टेट्स के साथ, रशिया के साथ, चाइना के साथ, सबके जगह आपने एक एडवांटेजेस पोजीशन खड़ी की हुई है। घर में, घर में आपसे कर्नाटका तो जीत नहीं पाए, हिमाचल आप हार गए, और ठीक है आप तेलंगाना, वहाँ पे तो आपकी पोजीशन ज़ीरो थी, वहाँ पे तो मोमिन जो है वो जीत गए, और हिंदू ने भी वोट किया कांग्रेस को दोबारा से। इसलिए आप दोबारा से फेल हो गए भारत के अंदर। बाहर जो मर्जी आप हैंकड़ियाँ मारते रहते हो, और फिर आप बोलते हो कि मैं जी जो ईस्ट है इसकी तरफ मैंने अपनी पॉलिसी बनाई है कि जो एशियन कंट्रीज हैं उनके साथ मैं अपना इन्फ्लुएंस इंक्रीज करूंगा, इंडो पैसिफिक। और भाई इंडियन ओशन में तो आपकी पकड़ नहीं है। मॉरिशस से अब ने बोल दिया आपको कि आपकी जो सेना है उसको बाहर वापस लेके जाओ, और आपको वापस लेके आनी पड़ेगी। और बाकी भी कंट्रीज आपको पता ही है कैसे हमें देखती हैं। और राहुल गांधी वो जहाँ जाता देखिए आप, सौ सौ लोग आते हैं उसको देखने के लिए। आप अगर बाहर जाते हैं 1 लाख आदमी आ भी गया, और हमें गरीब को क्या फायदा भाई। इसलिए मैं बोलता हूँ वो जाता है कम खर्चे करता है, 100 लोग बुलाए, अपने नारेबाजी करी, अपने फेवर में भारत माता को गाली निकाली और वापस आ गया, खर्चा जीरो। आप जाते हो करोड़ों रुपए लगाते हो अपने पीआर के ऊपर, क्या फायदा हुआ उसका? इसलिए राहुल गांधी इस देश के लिए अच्छा है क्योंकि वो गरीब की सोचता है, इसलिए वो खर्चा नहीं करता। ये मत सोचना कि वो जाता है तो उसके पास 1 लाख आदमी नहीं आएंगे, आ सकते हैं, लेकिन क्योंकि वो गरीब परिवार से आया है, वो समझता है गरीबी क्या होती है, इसलिए वो खर्चे नहीं करता, एक एक पैसा बचा के अपनी जेब में रख लेता है। जैसे उनके मंत्रियों के घर से मिले थे, वो सारे यही पैसे बचा बचा के उसने घर में रखे थे। आप बताइए आपके किसी मंत्री के पास ऐसे पैसे बचाए हों? सब खर्चा करी जा रहे हैं जैसे अपने बाप का माल हो, और हम गरीबों का पैसा वो खर्चा करते हैं। इसलिए मैं बोलता हूँ आप नहीं, हमें राहुल गांधी चाहिए जो गरीबों का सोचता है, खुद गरीब रहता है, उसके कुर्ता या कुर्ते की जो जेब है वो भी फटी हुई है। आप देखिए इतने महंगे महंगे आपके सूट होते हैं, उससे आपकी इज्जत बढ़ती है। देश, देश में गरीब है, उसके साथ कौन है?
राहुल गांधी है, आप नहीं हो। इसलिए आप प्लीज़ दो नौ दो ग्यारह हो जाइए। फिर आपने एक काम और कर दिया जो हमें बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा, वो है टेररिज्म के ऊपर जो आपने नकेल कसी है। भाई कश्मीर आपने सॉल्व कर दिया, नॉर्थ ईस्ट आपने सॉल्व कर दिया, भारत में कोई ना गोली चली ना बॉम्ब ब्लास्ट हुआ। पहले कितना होता था कि हमें होता था कि भाई हम घर से बाहर निकले हैं, वापस हम पहुंचेंगे नहीं पहुंचेंगे। अब तो कुछ होने से पहले आप बंदों को पकड़ लेते हो और उनका पार्सल बना के आप कहाँ भेज देते हो हमें भी मालूम नहीं है। पहले एंटरटेनमेंट था, हमें लगता था कि चलो आज बाहर गए हैं, कुछ न्यूज़ आएगी, पेपर भरा होगा, हेडलाइंस होगी, आज ये हो गया वो हो गया। अब न्यूज़पेपर खोलने का मन ही नहीं करता, उसमें कोई न्यूज़ ही नहीं है। बस यही पता लगता है यहाँ पे आपने ये प्रोजेक्ट शुरू कर दिया, यहाँ पे वंदे भारत की ट्रेन चली गई, वहाँ पे आपने पोर्ट खड़ा कर दिया, ये पुल बन गया, ये सड़क बन गई, हमें यही न्यूज़ मिलती है। और भाई हमारा एंटरटेनमेंट आपने पहले तो साइकिल वे खड्डे खत्म कर दिए, ऊपर से न्यूज़पेपर भी खत्म कर दिया, अब गरीब कहाँ जाएगा? ऊपर से आप कहते हो जी मैं तो पूरे वर्ल्ड का लीडर हूँ, मैंने टेररिज्म पूरे वर्ल्ड में खत्म करनी है। That means Bharat में पहले आपने न्यूज़पेपर खत्म कर दिया, अब पूरी दुनिया में आप न्यूज़पेपर खत्म करोगे, क्योंकि कोई न्यूज़ बचेगी नहीं। जैसे आप काम करते जा रहे हो भारत में भी और दुनिया में भी। उन्होंने 1400 साल लगाए ये टेररिस्ट को क्रिएट करने में, आपने 14 दिनों में, चौदह महीनों में आपने ये सारा स्यापा खत्म कर दिया, देश में भी और बाहर भी। तो दुनिया आपको कैसे प्यार करेगी? इसलिए राहुल गांधी देखिए 10 साल रहा वो, 2004 से चार से लेकर 14 तक कितने यहाँ पर चीज़ हुई और देश के लोग कितने खुश थे। हर रोज़ पेपर पढ़ते थे, घंटों उसके बाद बातें होती थी, पूरा यूट्यूब भरा हुआ था। आपका जो एनडीटीवी, नेहरू डायनेस्टी टीवी था, वो तो जो है सारा दिन दिखा दिखा के इवन की टेररिस्ट की जो है सपोर्ट भी करते थे, उन्हें कोऑर्डिनेट बताते थे कि भाई आर्मी कहाँ खड़ी है, कौन सी गन लेके खड़ी है। यही चीज़ें होती हैं जहाँ पे पूरा देश इकट्ठा था, मीडिया भी इकट्ठा था। आपने तो सबको डिवाइड कर दिया और एंटरटेनमेंट जो है ख़त्म किया वो अलग से। फिर जो ये टेररिस्ट थे इनकी जो सपोर्ट थी मिडल ईस्ट में, भाई आपने उनके साथ भी दोस्ती कर ली। यही नहीं है कि आपने कहीं सिर्फ यहाँ पे टेररिस्ट को ख़त्म किया है या यहाँ पे हाथ से नहीं होने दिए, आपने जो सोर्स था जहाँ से पैसे आते थे उनको भी अपना दोस्त बना लिया। भाई गई भैंस पानी में, अब वहाँ से भी जो जिहादी बन के आते थे वो भी आने बंद हो गए। That means जो प्रेजेंट था वो तो आपने ख़राब कर ही दिया, फ्यूचर भी ख़राब कर दिया। अब बताइए हिंदुस्तान कहाँ जाएगा, हिंदुस्तानी कहाँ जाएंगे एंटरटेनमेंट के लिए? और हमें था चलो जो बाहर लोग बैठे हैं, जो इंडियन डायस्पोरा है, उन्हीं के साथ मिलकर हम कुछ कर लेंगे, उनको भी आपने अपनी जेब में डाल दिया। अब उनको यूज करके आप जियोपॉलिटिकल नेगोशिएशंस भी करते हो, प्रेशर डालते हो, जैसे अमेरिका के ऊपर डाल दिया कि वहां पे इतना बड़ा डायस्पोरा है, ट्रंप भी आपकी भाषा बोलता है, यूके भी आपकी भाषा बोलता है और बाकी जगह पे भी आपकी भाषा बोली जाती है। अब आपने ऐसा घेरा डाला है कि हमारे पप्पू जी वापिस ही ना आ पाए।
ऐसे काम नहीं चलता मोदी जी, आपने किसी के साथ नहीं बनाई अपने नेबर्स के साथ, जैसे कि राहुल गांधी, इसलिए हम आपको प्यार नहीं करते। जो आपकी जियो स्ट्रेटजीज हैं जिसके ऊपर आप काम करते रहते हो, नेबर्स फर्स्ट, दोबारा से बात कर रहा हूं मैं आपको नेबर वाली, क्योंकि आप पहले पार्लियामेंट में राहुल गांधी जो इतना बड़ा वर्ल्ड लीडर है, आप तो नेशनल लीडर भी नहीं है, वो एक वर्ल्ड लीडर है। वर्ल्ड लीडर की तरह ही वो सोचता है, कभी दाढ़ी बड़ी करता है, कभी छोटी करता है, कभी उसके बाल जो होते हैं ऐसे ऐसे होते हैं जैसे इलेक्ट्रिक शॉक मिला हो, क्योंकि वो वर्ल्ड लीडर जो होता है इतना सोचता है, वो सुबह से लेकर रात तक सूंघ सूंघ के वो सोचता रहता है कि मैं क्या करूं, मैं कहाँ से आया, मैं किसका। कभी वो, वो ये बन जाता है, you know truck driver बन गया, कभी वो चॉकलेट बनाता है, कभी मैकेनिक बनता है, तो ये सारे, कभी खेती भी करता है वो, ताकि उसको पता लगे कि मैं कौन, मैं कहाँ से आया, क्योंकि माँ पोल डांसर थी, किसी का भी हो सकता है। तो इसलिए आप ऐसे बंदे को उसके साथ बना के रखते नहीं है। आप कहते हैं जी लोकल पॉलिसी, लुक ईस्ट, ऐसे काम नहीं चलते मोदी जी। लुक ईस्ट तो आप जहाँ बैठते हैं वहाँ पे ईस्ट साइड पर राहुल गांधी भी बैठा है, आप उसको क्यों नहीं लुक करते उसकी तरफ? और वो आपको आंख भी मारता है, आप आंख का मार्क जो है जवाब भी देते नहीं है। और जो मोइत्रा थी सबसे सुंदर थी वहाँ पे पार्लियामेंट में, जिसको देखने के लिए पूरा दिन लोग टीवी पे बैठे रहते थे, पार्लियामेंट सेशन जब चलता था, उसको उठा के आपने बाहर निकाल दिया। आप विमेन के भी अगेंस्ट हो, और सोनिया गांधी के अगेंस्ट आप हमेशा रहते हो। दो तीन तो वहाँ पे लेडीज थी, उनको उठा के आपने एक को बाहर निकाल दिया, दूसरे को आप जेल में डालने लगे हो। ऐसे काम नहीं चलता। आप कहते हैं कि मैं जी पूरे एरिया में एक एंगेजमेंट लगा के बना के बैठा हूँ। भाई एंगेजमेंट, आप एक एक करके तो ये सारी जो सुंदर सुंदर लेडियां वहाँ बैठी थी उनको उठा के आप बाहर फेंकते जा रहे हो, और फिर आप कहते हो कि मैं एंगेज कर रहा हूँ। वो एंगेज, आपने तो जो दुनिया टीवी देखती थी एंगेजमेंट के चक्कर में, आपने तो वही खत्म कर दी। और जो ये मोइत्रा थी वो तो किस किस के साथ एंगेजमेंट करके बैठी हुई थी, आपने, आप बोल रहे हो कि आप एंगेजमेंट करोगे, आप तो सिंगल हो। और मोइत्रा देखो, दुनिया में कोई ऐसा आदमी नहीं है जो उसके पास गया हो और उसके साथ उसने एंगेजमेंट ना करी हो। भाई अगर थोड़े से पैसे ले भी लिए उसने, कुछ पर्स ले लिए, कुछ ड्रेस खरीद ली, अपना घर बना लिया, कुछ पैसे उसके खाते में जमा हो गए, आपको दर्द क्यों होता है? यही मुझे चीजें हैं जो अच्छी नहीं लगती आपकी। और आपकी यही जो, जो लोग बोलते हैं क्वालिटी, मुझे लगता है ये क्वालिटी नहीं है, यही आपकी वीकनेसेस हैं जिसके लिए हिंदू आपको वोट नहीं करता। क्यों? उन्हें चाहिए ये अच्छे अच्छे चेहरे, चिकने चिकने, ताकि उनको देखते रहें और खुश होते रहें, जैसे कि कांग्रेसी होते हैं, जैसे कि लुब्रांडू होते हैं, जैसे कि मोमिन होते हैं। हिंदू भी उसी में फंस गया अभी। और आप अभी भी वही पुराने रामचंद्र वाली पॉलिसीज लेके बैठे हुए हो कि जी स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप बनानी है सबके साथ मुझे दुनिया के अंदर। ऐसे नहीं चाहिए, हिंदुओं को ये पार्टनरशिप नहीं चाहिए। हमें तो चाहिए भी हमारी गरीबी के साथ पार्टनरशिप है जो कांग्रेस ने हमें सत्तर पचहत्तर सालों में दी हुई थी, हम तो उसी में खुश हैं। इसलिए मेहरबानी कीजिए, हमें अपने हाल पर छोड़ दीजिए, जैसे हमें कांग्रेस ने बताया था। मेरे पिताजी आज भी जो हैं वो इंदिरा गांधी को ही वोट देंगे, कुछ भी हो जाए। ओ, इंदिरा गांधी बोल दिया, ओह राहुल गांधी को ही वोट, वोट देंगे, सोनिया गांधी को ही वोट देंगे, क्योंकि वो बोलते हैं कांग्रेस है तो भारत है, अगर भा-, कांग्रेस नहीं तो भारत नहीं। That means आप तो भारत की कैटेगरी में आते ही नहीं, तो हम आपको वोट क्यों दें? इसलिए जब आपके साथ हिंदू भी नहीं है, आपको वोट देना नहीं चाहता, आपकी सारी पॉलिसीज के अगेंस्ट है, तो आप खड़े क्यों होते हो? और आपने हमारी लाइफ को जन्नत में बना दिया है। इसलिए मैं बोल रहा हूँ प्लीज आप ये सारे काम छोड़ दीजिए, हमें कांग्रेस दे दीजिए, हमें राहुल गांधी ही चाहिए। और अगर आप उनको नहीं देना चाहते तो राहुल गांधी को बीजेपी में ज्वाइन करा लीजिए, हम उसी को वोट देंगे, हम आपको वोट नहीं देंगे। ऊपर से हमारा जो थोड़ा सा काम चलता भी था मोमिन्स का, कि कभी कभी वो साइबर क्राइम करते थे, है ना, वो, वो भी अपने बंद करा दिया। फिर नूह में हमने इतना बड़ा साइबर क्राइम का हमने अड्डा बनाया हुआ था, आपने ध्वस्त कर दिया उसको, तभी तो दंगे होते हैं। आप चलने देते दंगे नहीं होते। That mean जो दंगे भी होते हैं उसकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके ऊपर ही आती है। इसमें मोमिन्स का कोई कसूर नहीं है, आप उन्हें करने दीजिए जो वो करते हैं। हमारे खातों में से पैसे ले रहे हैं, आपके पेट में दर्द क्यों हो रहा है भाई? आपने उनको बेचारों को, इतने सीधे साधे लोग थे, घर में शांति से बैठकर हमारे खाते में से लॉगिन करते थे और हमारे पैसे निकाल के ले जाते थे। आपने उनकी दुकान बंद कर दी, यहाँ पे दुकान बंद कर दी, ऊपर से आपने हथियारों की इतनी बड़ी इंडस्ट्री लगा दी है। भाई हम इंपोर्ट करते थे, पूरे दुनिया की जो बेस्ट बेस्ट टेक्नोलॉजी हैं हमारे यहाँ आती थी, वो भी आपने बंद कर दी। अब मेड इन इंडिया बताओ, उसकी कोई वैल्यू है मेड इन इंडिया की? ये तेजस बना दिया, ये हेलीकॉप्टर बना दिए, ये मिसाइल बना दिए, ये, ये आपने वो कौन सी मिसाइल है जो पाकिस्तान ढूंढ नहीं पाया था तीन दिन तक, वो बना दिया आपने ब्रह्मोस को। क्या फ़ायदा हुआ हमें? कहाँ वर्ल्ड की बेस्ट टेक्नोलॉजी आती थी, बॉफर्स देखिए आज तक चल रही है। बेशक हमने थोड़े से पैसे खा लिए, फिर क्या हो गया? और फिर आप स्पेस पे भी चले गए। ओ भाई आप बताओ, भारत में आप कुछ कर, कर नहीं रहे, गरीबों का कोई, कोई फायदा नहीं किया आपने, और स्पेस में जाके आपने वहां पे बताइए शिव शक्ति पॉइंट बना दिया, अब वहां पे मंदिर बना देना, जैसे आपने राम मंदिर बना दिया। और भाई राम मंदिर 500 साल से नहीं बना था, नहीं भी बनता तो क्या फर्क पड़ता था हिंदुओं को? आपको बताओ क्या जरूरत पड़ी थी 500 साल पुराने इस स्यापे को बीच में ना डालने के लिए? अब मोमिन भी सारे नाराज हो गए। यही आपकी प्रॉब्लम्स हैं जिसके कारण हिंदू आपसे नाराज है और सख्त नाराज है, और इसलिए आपसे रिक्वेस्ट करता है 24 के इलेक्शन आप प्लीज मत लड़ना। हम तो वोट देंगे कांग्रेस को, जैसे 30-40% है जो हम कांग्रेस को ही वोट देते हैं, वहीं पर देंगे। भाई साहब सुन लीजिए, हम सुनने वाले नहीं आपकी बात। सो मोदी जी, मैं सुमित जैन, सारे हिंदू जो कांग्रेस को वोट देते हैं उनकी तरफ से मैं आपसे एक ही चीज बोलता हूं, कि हमें आप जो कुछ कर रहे हैं हमारे लिए, हमें दिखता नहीं है, बिकॉज़ आप कुछ फ्री तो देते नहीं, हम तो तब देखेंगे जब आप कुछ हमें फ्री देंगे। इसलिए आप 2024 के इलेक्शन मत लड़िए, हमें कुछ नहीं चाहिए, हमें तो कुछ ना कुछ फ्री में चाहिए। और जो कुछ आप कर रहे हैं, इतना कुछ जो सुनाया मैंने आपको, जो आप हमें सुनाते रहते हैं, इसका हमें कोई फ़ायदा नहीं है। वी आर हैप्पी कि हमें जो बेशक वो प्रॉमिसेस मिलते हैं कांग्रेस की तरफ से, वो पूरा नहीं करते। झाड़ू वाले, ये कंजरवाल, ये भी प्रॉमिसेस करता है जो पूरी नहीं करता, लेकिन हम हैप्पी हैं। वी आर हैप्पी वाई? क्योंकि उसमें लिखा हुआ है free water, free electricity, free ration, free ये, फ्री वो, वो फ्री लिखा है, वही हमें चाहिए। हमें ये जो आप डेवलपमेंट कर रहे हो देश के लिए, ये देश होगा आपका, हमारा तो खाता है, हमारे खाते में क्या आ रहा है हमें तो वो चाहिए। आप सौ रुपये दे दीजिए हमें महीने का, हमें मंजूर है, लेकिन फ्री होना चाहिए। और जो ये सारा है ना, ये पूरा कंट्री का जो आपने ये तामझाम बनाया हुआ है, ये तो आप बना रहे हो कि दो हज़ार सैंतालीस में आपने पूरे देश को विकसित करना है, एक डेवलप्ड कंट्री बनाना है। और भाई हमें क्या फ़ायदा उसका, देश तरक्की करेगा, हमारे खाते में तो कुछ आया नहीं फ्री का। अभी हमें बिजली के बिल भी भर-, भरने पड़ते हैं, पानी का बिल भरना पड़ता है, और हमारी लेडीज़ जो हैं वो बसेस में जाती हैं, टिकट खरीदनी पड़ती है। अभी आप देखिए वो चढ़ती हैं, जाके सीट पे बैठ जाती हैं, कोई टिकट लेने की ज़रूरत नहीं है। इसलिए हमें ओल्ड जो सिस्टम था, corrupt system, broken system, zero development वाला जो भारत था, जिसके अंदर लिब्रांडो, मोमिन्स हमारे सर के ऊपर बैठ के नाचते थे, और अगर कोई मोमिन, किसी एक म-, मोमिन जो टेररिस्ट था, उसकी डेथ भी होती थी, तो ये सारे कांग्रेसी, ये सारे लिब्रांडो, ये उसके ऊपर मातम मनाते थे, आंसू बहाते थे। और देखिए कितना दर्द था इन लोगों को, आपको तो दर्द ही नहीं है। इसलिए एक भारतीय होते हुए, एक हिंदू होते हुए मेरा आपसे निवेदन है, आप 2024 के इलेक्शन मत लड़िए। हम हिंदू बड़े ही खुश हैं राहुल गांधी से, क्योंकि उन्हें हमें फॉर्मूला देना है। तो 2024 में जब वो पीएम बन जाएगा तो हमें वो फॉर्मूला देगा कि आलू कैसे खाना है, कैसे खाना है। हमें पता है कि आलू खाया, लेकिन कैसे खाना है वो भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद वो सोना कैसे निकलता है वो भी हमें फॉर्मूला बताने वाला है। इसलिए आप 2024 के इलेक्शन मत लड़िए। हम हिंदू आपको वोट नहीं देने वाले जो 30-40% अभी भी कांग्रेस को वोट देते हैं, लेकिन हम जो हिंदू है फिर भी आपको वोट ना देते हुए भी जय हिंद, वंदे मातरम करना नहीं भूलते, क्योंकि देश हमारा है। थैंक यू, जय हिंद।
Hi there. If you liked the video, please don't forget to smash the like button, subscribe to our channel, and activate the bell icon so that you receive all notifications whenever we upload a new video. Thanks for watching.